सुप्रभात, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। कैसे हैं आप सब लोग? मैं Dr. Bakul Dev और आप देख रहे हैं Unacademy का अपना favourite channel Let's Crack NEET UG। ये वो चैनल है जिस पर हम सभी लोग डेली मॉर्निंग टू इवनिंग आपके लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट, इंटरेस्टिंग और informative sessions live daily basis पर लेते हैं। चारों ही सब्जेक्ट्स में आपका पूरा का पूरा सिलेबस हम लोग कवर कर रहे हैं और हमारी कोशिश ये है कि neet से पहले आपके सारे कंसेप्ट हर सब्जेक्ट में इतना स्ट्रांग हो जाएं कि आप बहुत ईजीली neet 2021 को क्रैक कर सकें। तो ये जो हमारा सुबह 8 बजे का सेशन है, आप सारे के सारे बच्चे जानते हैं, it is your daily dose of zoology. ये जूलॉजी का जो आपका ब्रेकफास्ट है डेली का, ये मान के चलें। और रोज़ हम 8 बजे यहाँ पर मिलते हैं। अ, अभी जो हमने चैप्टर स्टार्ट किया था वो किया था ह्यूमन रिप्रोडक्शन, और ह्यूमन रिप्रोडक्शन में भी मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम वाला पार्ट हम कंप्लीट कर चुके हैं, कल ही हमने पूरा किया है। आज जो चैप्टर हम लोग स्टार्ट करेंगे, आज उसी चैप्टर का अगला हिस्सा जो हम स्टार्ट करेंगे, that is reproductive system female. बहुत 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 इंपॉर्टेंट सेगमेंट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाते हैं। तो ज़रा जल्दी से जल्दी से जल्दी से क्लास में आ जाइए सारे के सारे बच्चे। तब तक हम कुछ और बेसिक बातें करते हैं। Let's Crack NEET UG का चैनल आपका अपना फेवरेट चैनल है, आपका अपना पसंदीदा चैनल है, जिस पर रोज़ाना आप क्लासेस लेते हैं, सेशंस लेते हैं, अपने क्वेश्चंस, अ, पूछते हैं, अपने डाउट्स रेज करते हैं। इस चैनल से बने रहिए, इस चैनल पर बने रहिए, इस चैनल से जुड़े रहिए, लगातार यहाँ पर अपने सेशंस देखते रहिए। You are going to be benefited. आपको डेफिनेटली एग्जाम में बहुत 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 हेल्प मिलने वाली है। अब मेरे बारे में आप जानते ही होंगे, मैं Dr. Bakul Dev जयपुर से हूँ। ज़्यादातर बच्चे परिचित होंगे, जो नहीं हैं आ, उनके लिए ये इन्फॉर्मेशन थी। लेकिन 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 एक और जो ज़रूरी बात है वो ये कि इन यूट्यूब प्लेटफॉर्म्स के अलावा Unacademy ने एक और बहुत बेहतरीन प्लेटफॉर्म आप लोगों के लिए डेवलप किया है, that is Unacademy plus. और Unacademy प्लस पर जो एडेड, जो एडिशनल एडवांटेजेस हैं वो अनलिमिटेड एडवांटेजेस हैं। लाइव क्लासेस तो हैं ही, क्रैश कोर्सेज और लॉन्ग टर्म कोर्सेज भी हैं वहाँ पर, बैच कोर्सेज भी हैं, इंडिविजुअल कोर्सेज भी हैं, थ्योरी कोर्सेज भी हैं, प्रैक्टिस कोर्सेज भी हैं।
वीकली टेस्ट वहाँ पर होते हैं, डाउट सॉल्विंग सेशंस होते हैं, इंग्लिश और हिंदी दोनों ही लैंग्वेजेस में आपकी क्लासेस वहाँ कंडक्ट होती हैं, स्टडी बूस्टर सेशंस हैं, स्टडी मटेरियल आपके लिए अवेलेबल होता है, पर्सनलाइज्ड टेस्ट एंड एनालिसिस का एक एटमॉस्फेयर वहाँ पर आपके लिए क्रिएट होता है, पर्सनल कोचिंग है, स्टडी प्लानर है। कहने का मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कि यूट्यूब पर आप थोड़ा सा मिस करते हैं वो आपको यहाँ पर अवेलेबल हो जाती हैं। तो आप कोशिश करें कि प्लस भी सब्सक्राइब करें। सब्सक्रिप्शन बहुत रीजनेबल Subscription फ़ी में आपको ये सब्सक्रिप्शन मिल जाते हैं। आप अगर वन मंथ, थ्री मंथ, सिक्स मंथ या ट्वेल्व मंथ जो भी ऑप्ट करते हैं, अगर आप जैसे इलेवेंथ में हैं तो आप टू ईयर का ऑप्ट कर लें, ट्वेल्थ में हैं तो वन ईयर का ऑप्ट कर लें, रिपीटर हैं अभी NEET आने वाला है तो शॉर्ट टर्म कोई कोर्स आप शॉर्ट टर्म सब्सक्रिप्शन ले लें, लेकिन कोशिश करें कि आप उस पर भी आ जाएं, प्लस पर भी, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। और ये कोड याद रखें, that is BDEV, ठीक है। तो जल्दी से आ जाइए बेटा प्लस पर भी, पूरा का पूरा आपको एक मतलब कॉम्प्रहेंसिव पैकेज यहाँ पर मिलेगा, जिससे कि आप बहुत आसानी से अपने एग्जाम्स का प्रिपरेशन कर सकते हो। इंडिविजुअल कोर्सेज, बैच कोर्सेज, ये सारी चीज़ें मिलेंगी। ये तो खैर हमारा चैनल है ही let's crack NEET UG, जिस पर आप सारे के सारे बच्चे आते हैं, डेली हमसे मुलाकात होती है आपकी। लेकिन इसके अलावा और भी बहुत सारे चैनल्स हैं यूट्यूब के, जिन पर अलग-अलग तरीके से अलग-अलग तरीके की क्लासेस हुआ करती हैं, अलग-अलग सब्जेक्ट्स की क्लासेस हुआ करती हैं। और प्लस पर जो कोर्सेज अभी चल रहे हैं उनमें प्रयास बैच है या अरमान बैच अभी स्टार्ट हुआ है, लक्ष्य स्टार्ट हुआ है, एस स्टार्ट हुआ है, सेटअप बैच स्टार्ट हुआ है, अचीवर स्टार्ट हुआ है, अर्ली एंथ्यूज स्टार्ट हुआ है, और एक बैच हम लोगों ने अभी स्टार्ट किया है NEET की उड़ान। तो उस बैच को तो आप बिल्कुल डेफिनेटली ज्वाइन करें। आप में से ज़्यादातर बच्चों ने ज्वाइन कर भी रखा होगा NEET की उड़ान बैच, जिसके अंदर आपको टाइम स्पेसिफाई किए गए हैं। हम लोगों ने एक कलेक्टिव सेशन भी लिया था, जो जो एजुकेटर्स उसमें पढ़ा रहे हैं। मैं जूलॉजी पढ़ा रहा हूँ, गंगवार सर भी जूलॉजी पढ़ा रहे हैं, उसमें आपको अनुराग सर बॉटनी पढ़ा रहे हैं, अंकित सर आपको फिजिक्स पढ़ा रहे हैं, युवराज सर आपको केमिस्ट्री पढ़ा रहे हैं, ठीक है, शशांक सर भी आपको वहाँ पर केमिस्ट्री पढ़ा रहे हैं। तो बच्चों ज़रा जल्दी से आ जाइए, मैं देखूँ एक बार कौन-कौन बच्चे आ गए हैं। अब लेट मत कीजिए बिल्कुल भी। प्रणीत पाटिल, विवेक राव, प्रीति वर्मा, मनोज सिंह, <clears throat> पूर्णिमा, विजय, मान्या, मान सिंह, वैष्णवी, गुड, आ जाइए, आ जाइए, जल्दी से आ जाइए। बस हम लोग स्टार्ट कर ही रहे हैं Reproductive System फीमेल। अब देखो भाई, Female Reproductive System जो है उसमें सबसे पहले हम ये जानें कि वही बात है जो मेल Reproductive System में हमने पढ़ी थी, यानी primary sex organ and accessory sex organ, secondary sex organs. तो कौन-कौन सी चीज़ें हम Female Reproductive System में डिटेल में पढ़ना चाह रहे हैं, सबसे पहले एक बार उनकी लिस्टिंग करते हैं।
Female reproductive system. सबसे पहले जो स्ट्रक्चर इसमें हम पढ़ने वाले हैं दैट इज ovary, ओविडक्ट, इसे फेलोपियन ट्यूब भी कहा जाता है, यूटेरस, वजाइना, ये सब रिप्रोडक्टिव डक्ट्स में आ गए आपके स्ट्रक्चर्स। देन वल्वा और we can say external genitalia and then accessory reproductive glands, जिसमें आपके पैरायूरेथ्रल ग्लैंड आ जाएंगे, जिसमें आपके बार्थोलिन्स ग्लैंड आ जाएंगे, जिसमें आपके मेमरी ग्लैंड्स आ जाएंगे। ये सारी की सारी चीज़ें इसमें हम लोग सीक्वेंस में डिस्कस करने वाले हैं। आई रिपीट, ovary. अब ovary जो है उसको हम किस कैटेगरी में रखते हैं यहाँ पर, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको, सारे के सारे बच्चों को याद रखना है। This is primary sex organ, and why it is primary sex organ? Because process of gametogenesis takes place in the ovary. Gametogenesis ovary में होगा। तो आज पहले तो हम एक overall arrangement female reproductive system का कैसा दिखाई देता है, उसमें कौन-कौन से स्ट्रक्चर्स इन्वॉल्व हो जाते हैं, इंक्लूड हो जाते हैं, और फिर उसके बाद में ovary का डिटेल्ड स्ट्रक्चर, puberty के बाद ovary कैसा दिखाई देता है, puberty ऑनवर्ड्स कैसा दिखाई देता है, at the time of birth कैसे दिखाई देता है, आ, उसमें जो डेवलपिंग फॉलिकल्स हैं वो किस तरीके के दिखाई देते हैं, इवन ग्राफियन फॉलिकल का स्ट्रक्चर किस तरीके का है, ये सारी की सारी चीज़ें इसमें हम पढ़ने वाले हैं। तो बच्चों जल्दी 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 इसको आप शेयर कर दें, इसको लाइक कर दें जल्दी से, और हम एक overall arrangement of female reproductive system आपके लिए ड्रॉ करते हैं, एक सुंदर सा डायग्राम बनाते हैं जिससे कि आपको सारे के सारे ऑर्गन्स पहले तो एक बार समझ में आए कि एग्जैक्टली ये अरेंजमेंट होता किस तरह का है। So have a look.
जस्ट अ मिनट, ये यूटरस का स्ट्रक्चर हम लोग ड्रॉ कर रहे हैं बेटा। यूटरस का जो पोस्टीरियर पोर्शन है वो थोड़ा सा नैरो होता है, जिसको हम क्या कहते हैं, सर्विक्स। और यहां से ये स्टार्ट हो जाता है आपका वजाइना। ये मेम्ब्रेन है सेंट्रली परफोरेटेड, जिसे हम कहते हैं हाइमन। ये है आपका ओविडक्ट। ये इसके फिम्ब्रिए हैं, फिम्ब्रिएटेड फनल जिसे हम कहते हैं। सबसे आगे की तरफ जो ब्रॉड सेगमेंट दिखाई देता है ओविडक्ट का, यहां आपका whitish and almond shaped ovary दिखाई दे रहा है। Ovary जिस स्ट्रक्चर से कनेक्टेड है उसे हम कहते हैं ओवेरियन लिगामेंट। इस तरफ भी ओविडक्ट है जो मैं ड्रॉ नहीं कर रहा हूं। ये इसका वॉल है, ये भी यूटरस का वॉल है, ये भी यूटरस का वॉल है। ठीक है, तो this is the overall arrangement of female reproductive system. इसमें यहां आपको एक लिगामेंट और दिखाई दे रहा है जिसे ब्रॉड लिगामेंट कहते हैं, और ये कनेक्ट करता है मीजोवेरियम से। एक बार के लिए इसकी लेबलिंग करते हैं, सारे के सारे बच्चे जरा ध्यान से देखेंगे। Have a look. सबसे पहले ये जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है आपको आमंड शेप, ये वाइटिश होता है, ओवल होता है या आमंड शेप होता है, और इसे हम क्या कह रहे हैं, ovary. ये प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है, जैसे इस तरफ है वैसे ही इस तरफ भी एक ovary और प्रेजेंट होगा। फिर यहां एक लिगामेंट आपको दिखाई दे रहा है, इसको हम कहते हैं ओवेरियन लिगामेंट। ये रहा ओवेरियन लिगामेंट, जिसने ovary को यहां से जोड़ रखा है, इसको अपनी पोजीशन में मेंटेन कर रखा है। <clears throat> ये जो मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर आपको यहां दिखाई दे रहा है, ये यूटरस, ओविडक्ट और इनको सबको कनेक्ट करता हुआ, इसका नाम है ब्रॉड लिगामेंट, ठीक है, ये भी कनेक्ट करेगा। कहने का मतलब पेरिटोनियल फोल्ड जो होता है मीजोवेरियम, उससे ये कनेक्ट करेगा और वो भी ovary को अपनी पोजीशन में मेंटेन रखने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अब ये जो पूरा स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है ये है ओविडक्ट, इसे फेलोपियन ट्यूब भी कहा जाता है। इसमें फेलोपियन ट्यूब में जो सबसे आगे वाला स्ट्रक्चर जो आपको दिखाई दे रहा है, एंटीरियर मोस्ट स्ट्रक्चर जो आपको दिखाई दे रहा है, इसे हम क्या कहते हैं? इनफंडिबुलम। ये तो इनफंडिबुलम हो गया। इनफंडिबुलम पर आप क्या देख रहे हैं? फिम्ब्रिएटेड फनल लाइक स्ट्रक्चर्स आपको दिखाई दे रहे हैं। ये फिम्ब्री, इसके ठीक पीछे वाला रीजन है आपका एम्पुला, ये दूसरा रीजन हो गया। फिर तीसरा रीजन है इसका इस्थमस, और चौथा रीजन है इसका यूटेराइन पार्ट। ऐसे करके इन चारों सेगमेंट्स को कलेक्टिवली हम क्या कहते हैं? All these segments are collectively known as oviduct, या इसको फेलोपियन ट्यूब भी आप कह सकते हैं, एक ही बात है। ठीक है बेटा। अब जरा इधर वाला हिस्सा देखो, ये यूटरस है। तो यूटरस में ये जो ऊपर की तरफ उभरा हुआ हिस्सा है इसको हम कहते हैं फंडस, बीच वाला हिस्सा कहलाता है बॉडी, और ये जो सबसे नीचे की तरफ आपको पोर्शन दिखाई दे रहा है, इस लोअर मोस्ट पोर्शन को हम क्या कहते हैं? सर्विक्स। तो ये है सर्विक्स। अब सर्विक्स एग्जैक्टली कैसा स्ट्रक्चर है? Lower post, lower most portion है, नैरो पोर्शन है, ऐसा स्ट्रक्चर होता है सर्विक्स। इस तरीके का स्ट्रक्चर होगा तो इसमें एक अपर्चर तो आगे की तरफ होगा और एक अपर्चर पीछे की तरफ होगा, ठीक है। ये सिलेंड्रिकल दोनों तरफ से बंद होगा। तो यहां इसको समझने की कोशिश करें, इसमें एक अपर्चर तो यहां है, ये जो दिखाई दे रहा है आपको, और एक इसका अपर्चर यहां है जो कि दिखाई दे रहा है आपको। इस अंदर वाले को तो हम कहते हैं ऑस इंटरना, और बाहर वाले को हम कहते हैं ऑस एक्सटर्ना। फिर ये पोर्शन आ गया आपका vagina. बाहर की तरफ जो अपर्चर दिखाई दे रहा है that is vaginal orifice, ये रहा। और वेजाइनल ओरिफिस के ठीक पीछे एक सेंट्रली परफोरेटेड मेम्ब्रेन दिखाई दे रहा है आपको, जिसे हम क्या कहते हैं, hymen. So this is the overall arrangement of female reproductive system. ये Female Reproductive System का ओवरऑल अरेंजमेंट है। सबसे पहले आपको ये समझ में आना चाहिए। Arrangement of female reproductive system. This is the overall arrangement of female reproductive system. बोलो, ये डायग्राम आप सारे के सारे बच्चों को क्लियर हुआ कि नहीं, पहले तो ये बताओ। मोहब्बत खान, देवांशी, आनंद त्यागी, पूर्णिमा सिंह, हर्ष, बिट्टू राजपूत, राज, मान सिंह, मनोज, बाकी सारे के सारे बच्चे भी रिप्लाई करो जल्दी से। If this overall arrangement of female reproductive system is clear to all of you. Very good, very good, very good. अब आगे चलेंगे, आगे मूव करेंगे यहां से। अब हम एक एक करके इन सारे के सारे ऑर्गन्स को डिस्कस करेंगे। जैसे पहले ovary हम पढ़ेंगे, ovary के बाद में हम ओविडक्ट पढ़ेंगे, फिर उसके बाद यूटरस पढ़ेंगे, फिर वेजाइना, फिर एक्सटर्नल जेनाइटेलिया, और फिर उसके बाद में लास्ट में रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स। बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए अब नेक्स्ट स्ट्रक्चर पर आते हैं। मतलब अब यहां से हम स्टार्ट करेंगे, जो पहला आपको पोर्शन दिखाई दे रहा है that is ovary. So let us start with ovary. Ovary के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें पहले मैं मेंशन कर दूं, उसके बाद में हम आगे मूव करेंगे, आगे प्रोसीड करेंगे। सबसे पहली चीज क्या है ovary के बारे में, that primary sex organs in human female. क्योंकि यहां पर क्या होता है भाई, गैमेटोजेनेसिस का प्रोसेस होता है, तो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन कहलाएंगे। दूसरा, whitish and almond shaped. जैसा कि आपने देखा अभी पीछे वाले डायग्राम में, ये व्हाइटिश भी हैं और आमंड शेप भी हैं, ठीक है, हल्के से लॉब्यूलेटेड भी हैं, बट व्हाइटिश और आमंड शेप, यही टर्म हम यहां पर इस्तेमाल करेंगे। तीसरे नंबर पर around two to four centimetre in size, इनका लेंथ जो है वो लगभग लगभग दो से चार सेंटीमीटर का होता है, ठीक है साहब। ओवेरियन लिगामेंट, अब फिर से एक बार डायग्राम देखो जिससे कि कोई कंफ्यूजन न रहे। ये देखो, ये जो लिगामेंट है इसको तो ओवेरियन लिगामेंट कहते हैं, जो इसको पोजीशन में मेंटेन रख रहा है, और ये जो ब्रॉड लिगामेंट है, ये ब्रॉड लिगामेंट बेसिकली यूटरस से ही कनेक्टेड है और ये इसको मीजोवेरियम यानी कि पेरिटोनियल फोल्ड से कनेक्ट करता है, जिससे कि ovary अपनी पोजीशन में मेंटेन्ड रहे, ठीक है। तो तीसरे नंबर पर ovarian ligament attaches ovary with uterus, ये तो आपने देख ही लिया। ओवेरियन लिगामेंट का काम क्या है, ये ovary को यूटरस से कनेक्ट करेगा। और फिर से देखो एक बार डायग्राम साथ साथ देखते चलो, ब्रॉड लिगामेंट दिखाई दे रहा है आपको बच्चों, ब्रॉड लिगामेंट दिखाई दे रहा है ना। ब्रॉड लिगामेंट क्या करेगा, पेराइटल पेरिटोनियम का पार्ट है ये, और ये मीजोवेरियम से इसको कनेक्ट करेगा। Broad ligament is a part of parietal peritoneum and connect them with mesovarium. और ये मीजोवेरियम क्या होता है, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, याद रखना सारे के सारे। This is also a double fold of peritoneum. अच्छा, टेस्टिस के बारे में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, that testis are extra abdominal, but that is not the case with ovary. Ovary के साथ में ये केस नहीं है, ओवेरीज एब्डोमिनल कैविटी में ही प्रेजेंट होते हैं, they are permanently located in the abdominal cavity. अब आगे चलते हैं और अब ovary का स्ट्रक्चर जरा जानने की कोशिश करते हैं। देखिए ये डायग्राम तो आपने देख ही लिया है, ये एक और डायग्राम यहाँ आपके लिए बना रखा है मैंने। सेम फंडस, बॉडी, सर्विक्स दिखाई दे रहा है, ये ovary दिखाई दे रहा है, ये ओवेरियन लिगामेंट दिखाई दे रहा है, ये ब्रॉड लिगामेंट दिखाई दे रहा है, ये ओविडक्ट के पार्ट दिख रहे हैं, infundibulum, ampulla, isthmus and uterine part, फिर सर्वाइकल कैनाल है, os interna, os externa, cervix, hymen, vagina, ये सारी की सारी चीज़ें। ये स्ट्रक्चर मैंने पहले भी ड्रॉ कर दिया था आपके लिए और इसको दोबारा से एक बार देख लीजिए, क्योंकि अब हम ovary का स्ट्रक्चर डिटेल में डिस्कस करेंगे। So let me draw a structure of ovary, sectional view of ovary at the time of puberty और right from the onset of puberty. Puberty के बाद ovary का स्ट्रक्चर कैसा दिखाई देता है, नाउ हैव अ लुक। ये बड़ा इंपॉर्टेंट एक सेगमेंट हम लोग अभी डिस्कस करने जा रहे हैं। देखिए, ये तो ओवेरियन लिगामेंट है, ये ovary का सेक्शनल व्यू मैं ड्रॉ कर रहा हूं। सेक्शनल व्यू में सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि पेरीफेरी पर माने कि यहां जर्मिनल एपिथेलियम प्रेजेंट होता है, और जर्मिनल एपिथेलियम कैसा होता है भाई? सिंपल क्यूबाइडल एपिथेलियम। ये आपका जर्मिनल एपिथेलियम यहां पर प्रेजेंट है, ठीक है साहब। एग्जैक्टली ovary का जो अंदर वाला हिस्सा है इसको हम दो पोर्शंस में डिवाइड कर सकते हैं। पेरिफेरल सेगमेंट को तो हम कहते हैं ओवेरियन कॉर्टेक्स और सेंट्रलाइज्ड रीजन को हम कहते हैं ओवेरियन मेड्यूला या स्ट्रोमा। तो जो पेरीफेरी वाला रीजन है उस पर सबसे पहले आप देख रहे हैं कि पेरीफेरी पर जर्मिनल एपिथेलियम है, that is nothing but simple cuboidal epithelium. इस सिंपल क्यूबाइडल एपिथेलियम के नीचे आपको एक लेयर मिलेगा, देखो ये रहा, इस लेयर का नाम है ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया। अब जरा याद कर लीजिए अच्छे से कि ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया आपने टेस्टिस में भी पढ़ रखा है, लेकिन टेस्टिस में वो कहाँ था tunica albuginea? Outside the seminiferous tubule, even outside the testis. Testis के भी बाहर था ट्यूनिका वेजाइनालिस, फिर एल्ब्यूजीनिया, और तीसरे नंबर पर क्या था? वेस्कुलोसा। लेकिन यहाँ एल्ब्यूजीनिया कहाँ आ गया है भाई? नीचे की तरफ आ गया है, ठीक है। अब देखो, अब ये जो कॉर्टेक्स वाला रीजन है, इस कॉर्टेक्स वाले रीजन में डेवलपिंग फॉलिकल्स हमें दिखाई देंगे। तो डेवलपिंग फॉलिकल किस तरीके के दिखाई देंगे, जरा ध्यान से देखना सारे के सारे बच्चे। मैं सबसे पहले यहां एक मैच्योर फॉलिकल ड्रॉ करता हूं आपके लिए। जस्ट अ मिनट, इसको थोड़ा सा और ऊपर की तरफ ड्रॉ करें।
ये एक मैच्योर फॉलिकल बना। फॉलिकल कैसे बनते हैं ये भी अभी समझाऊंगा, एक बार के लिए केवल इसको डायग्राम को देख लें, इससे काफ़ी सारी चीज़ें तो आपकी क्लियर हो जाएंगी और जो नहीं हो जाएंगी उनका भी कोई ना कोई रास्ता निकाला जाएगा, वो भी आपको समझा दी जाएंगी, तो चिंता ना करें बिल्कुल भी। ये जो फॉलिकल आपको यहाँ दिखाई दे रहा है ये मैच्योर फॉलिकल है, जिसे हम कहते हैं Graafian follicle. This is Graafian follicle. अब ये फॉलिकल बना कैसे? अपने आप से नहीं बन गया है ये। एग्जैक्टली जो जर्मिनल एपिथेलियम के सेल्स हैं, ये जो जर्मिनल एपिथेलियम के सेल ये डिवाइड होते हैं, डिवाइड होकर के यहाँ आ जाते हैं। ये जैसे ये जर्मिनल एपिथेलियम का एक सेल डिवाइड होकर यहाँ आ गया, और डिवाइड होके जब ये यहाँ आएगा तो ovary के कॉर्टेक्स के कुछ सेल इसके चारों तरफ आकर इकट्ठा हो जाते हैं। तो अब अंदर तो डेवलपमेंटल स्टेज है एग का और बाहर है ovary के कॉर्टेक्स के सेल। कलेक्टिवली इस स्ट्रक्चर को हमने क्या कह दिया? फॉलिकल। और फॉलिकल सीक्वेंस में डेवलप होते हैं। तो जरा इस बात को भी समझ लें, सबसे पहले प्राइमरी फॉलिकल बनेगा, फिर जब ये लेयर्स थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएंगे साइज में, थोड़ा इसका साइज बड़ा हो जाएगा तो इसको सेकेंडरी फॉलिकल बोल देंगे। यहां आते आते ये थोड़ा और बड़ा हो जाएगा, इसको टर्शरी फॉलिकल बोल देंगे। अल्टीमेटली ये पूरी तरह से बड़ा हो जाएगा साइज में तो इसको ग्राफियन फॉलिकल बोल देंगे। और ये Graafian follicle ultimately it will fuse with the wall of ovary like this, और इस फ्यूजन के बाद ये एग को बाहर रिलीज कर देगा सेकेंडरी oocyte स्टेज में, और इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे? ओवुलेशन। ये ओवुलेशन हो गया। अभी ये पूरा मैकेनिज्म एक साथ आपको समझाऊंगा तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ओवुलेशन के तुरंत बाद ये जो आपका ग्राफियन फॉलिकल था, इसमें से ये तो बाहर निकल गया एग, इसके बाहर निकलते ही ये एक येलोइश एंडोक्राइन स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाता है, जिसे हम कहते हैं कॉर्पस ल्यूटियम, और अल्टीमेटली ये रिग्रेस हो जाता है कॉर्पस एल्बिकेंस में। That is how this entire mechanism proceeds. अब जरा देखिए ध्यान से, थोड़ी सी लेबलिंग करता हूं। ये तो आपको दिखाई दे ही रहा है ओवेरियन लिगामेंट। अब यहां क्या दिख रहा है आपको सबसे अंदर की तरफ?
जर्मिनल एपिथेलियम। ये रहा जर्मिनल एपिथेलियम। जर्मिनल एपिथेलियम के नीचे क्या दिखाई दे रहा है? ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया। ये ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया का लेयर दिखाई दे रहा है। याद रहे टेस्टिस में ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया बाहर की तरफ होता है, ovary में ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया आपका अंदर की तरफ होता है। अब यहां ये आपको डेवलपिंग फॉलिकल्स दिखाई दे रहे हैं सारे के सारे, तो मैं सबके नाम लिखे देता हूं। जैसे इसका नाम लिख दें प्राइमरी फॉलिकल, फिर इसके बाद में बन गया सेकेंडरी फॉलिकल, फिर इसके बाद में बन गया टर्शरी फॉलिकल, फिर उसके बाद में बन गया आपका मैच्योर फॉलिकल, और मैच्योर फॉलिकल को हम क्या कहते हैं? ग्राफियन फॉलिकल, ग्राफियन फॉलिकल। ये ओवुलेशन का प्रोसेस हो गया। ओवुलेशन के बाद ये किसमें बदल गया बच्चों? कॉर्पस ल्यूटियम। और फाइनली ये किसमें बदल गया? Whitish structure which is known as corpus albicans. ये आपको दिखाई दे रहा है ओवेरियन कॉर्टेक्स। ये ओवेरियन कॉर्टेक्स दिखाई दे रहा है आपको, और कॉर्टेक्स के अंदर आपको यहां बीच में क्या दिखाई दे रहा है? Ovarian medulla. This is the cross sectional view और sagittal sectional view of the ovary at the time of puberty. Puberty onset होने के बाद ovary का सेक्शन अगर हम लेंगे तो ये ovary ऐसा दिखाई देगा। आ रही है बात समझ में? एक मिनट रुकिए। ये आपका प्राइमरी फॉलिकल है, ये सेकेंडरी फॉलिकल है, ये टर्शरी फॉलिकल है, ये ग्राफियन फॉलिकल है, और ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर हो गया ovary का। ये यहाँ जो बाहर निकला है स्ट्रक्चर, ये है सेकेंडरी oocyte. अब याद रखने वाली बात इसमें क्या है, इंपॉर्टेंट बात इसमें क्या है जो कि आप सारे के सारे बच्चों को याद रखनी है, इसको समझो पहले, क्योंकि इसके बिना बाकी चीजें आपको समझ में नहीं आएंगी। ये सेक्शनल व्यू जो ovary का हमने बनाया, that is from the onset of puberty, but that is not the case right from the birth. Birth के वक्त से ऐसी पोजीशन नहीं होती है, नो। बर्थ के वक्त ovary ऐसा दिखाई नहीं देता। At the time of birth ovary is entirely different, क्योंकि ये सारी की सारी मैकेनिज्म जो आपको दिखाई दे रही है, this is actually cyclic Changes taking place in ovary right from the onset of puberty under influence of FSH and LH. भाई ये फॉलिकल बड़ा क्यों होगा? एफएसएच के इन्फ्लुएंस में। और एफएसएच कब रिलीज होता है? At the time of puberty, not before that. Ovulation कौन से हार्मोन के इन्फ्लुएंस में होगा? LH, luteinising hormone. और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन भी हमें कब मिलेगा? At the time of puberty, not before that. तो ये तो सारी की सारी कहानी कब की है? puberty की है, at the time of puberty, ठीक है। लेकिन puberty से पहले क्या पोजीशन होती है उसको जानने के लिए हमें थोड़ा सा, थोड़ा सा ऊजेनेसिस के बारे में चीजें समझनी पड़ेंगी जो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो स्पर्मेटोजेनेसिस जो है ये स्टार्ट होता है at the time of puberty, तेरह चौदह साल की एज में स्टार्ट होता है, उसी वक्त कंप्लीट भी हो जाता है। But that is not the case with oogenesis. Human female में ऊजेनेसिस का जो प्रोसेस है that is started और initiated even before birth. Birth से पहले ही ये प्रोसेस हमारा स्टार्ट हो चुका होता है, ठीक है ना। अब ये कैसे होता है सारा का सारा प्रोसेस बर्थ से पहले, इसको हम जरा समझने की कोशिश करते हैं। तो मैं आपके लिए दो चीजें साइमल्टेनियसली बनाता हूं। इस स्ट्रक्चर पर हम बाद में लौटेंगे because this is the sectional view of ovary right from the onset of puberty. Puberty के बाद की कहानी है। अब हम जरा ऊजेनेसिस और बर्थ के वक्त ovary कैसा दिखाई देता है, ये दोनों चीजें जानने की कोशिश करते हैं। देखिए अभी मैंने आपको क्या बताया कि भैया ये ovary है, ovary में ये जर्मिनल एपिथेलियम है, यही बताया ना अभी, ये जर्मिनल एपिथेलियम है ovary में। तो अब हम क्या करते हैं, इस जर्मिनल एपिथेलियम के एक हिस्से को जरा बाहर निकाल के और ये जानने की कोशिश करते हैं कि ऊजेनेसिस एग्जैक्टली होता किस तरीके से है। Have a look. Oogenesis, oogenesis में सबसे पहले आपके पास में है, ये लीजिए, ये यही सेगमेंट है जो हमने यहां से बाहर निकाला है, ध्यान रहे, ठीक है। और ये क्या बन गया है यहां पर भाई, what is this? This is germinal epithelium. ध्यान से सुनना सारे के सारे बच्चे। अब जर्मिनल एपिथेलियम की सेल्स में डिवीजन हुआ, डिवीजन कौन सा हुआ? ये ऐसा कॉन्सेप्ट है जो आपको बुक्स में नहीं मिलेगा और इसको समझे बिना आपको ना मेंस्ट्रुअल साइकिल समझ में आएगा, ना ovary का स्ट्रक्चर समझ में आएगा, ना फॉलिकल समझ में आएंगे, ना बाकी चीजें समझ में आएंगी। तो जरा ध्यान से और सिंसियरली इस पूरे प्रोसेस को समझ लो। अब जर्मिनल एपिथेलियम की सेल्स में हुआ डिवीजन, डिवीजन हुआ तो क्या बने भाई, ये यहां पर बन गए आपके ऊगोनिया। ठीक है साहब, मैं जर्मिनल एपिथेलियम भी उसी तरीके से लिख देता हूं जिससे कि ये कंफ्यूजन आपको इसमें न रहे। एक मिनट रुकिए, ये जर्मिनल एपिथेलियम, जर्मिनल एपिथेलियम से बन गए आपके ऊगोनिया। अब ऊगोनिया में से किसी एक ऊगोनिया का साइज थोड़ा सा बढ़ेगा और ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? प्राइमरी ऊसाइट। ये प्राइमरी ऊसाइट बन गया। प्राइमरी ऊसाइट, अभी देखो यहां तो क्या हुआ था, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर क्या हुआ था? माइटोसिस। यहां केवल क्या हुआ है? ग्रोथ। यहां माइटोसिस वगैरह नहीं हुआ है, सिंपल ग्रोथ हुआ है। अब primary oocyte enters in meiosis first and later on gives rise to one secondary oocyte and one small sized cell which is known as polar body. ठीक है साहब। Finally secondary oocyte enters in meiosis second and ultimately we get ovum and this is again a polar body. कई बार ऐसा होता है कि इस पोलर बॉडी में भी डिवीजन हो जाते हैं और फिर और सेल भी डेवलप हो जाते हैं और सेल भी बन जाते हैं। अब सुनो बात को, अब ये जो डिफरेंट स्टेजेस यहां डेवलप हुई हैं कौन कौन सी हैं, ध्यान से सुनना। ये ऊजेनेसिस का पहला स्टेज है, फर्स्ट स्टेज, जिसे हम कहते हैं multiplication phase, first stage of oogenesis. फिर दूसरा फेज है आपका ग्रोथ फेज, और तीसरा फेज आता है आपका मैचुरेशन फेज। ये ऊजेनेसिस के तीन स्टेप्स हैं, मल्टीप्लिकेशन, ग्रोथ एंड मैचुरेशन। अब यहां एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात आती है। इंपॉर्टेंट बात क्या कि भाई ह्यूमन फीमेल में मल्टीप्लिकेशन, ग्रोथ, ये सारा का सारा प्रोसेस बर्थ से पहले ही कंप्लीट हो चुका होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आप लोगों को बता रहा हूं, जरा ध्यान से सुनिए। Up to this point the development has taken place even before birth. यहां तक की सारी की सारी चीजें, इस पॉइंट तक की सारी की सारी चीजें बिफोर बर्थ ही ovary में पूरी हो चुकी, यानी बर्थ लेने से पहले ही ovary में जर्मिनल एपिथेलियम में डिवीजन भी हो चुके, ओगोनिया भी बन चुके, प्राइमरी oocyte भी बन चुके, प्राइमरी oocyte मियोसिस फर्स्ट में एंटर भी कर गए, लेकिन प्रोफेज में जाकर के अरेस्ट हो गए। ठीक है, they are arrested in prophase, ये प्रोफेज में जाकर के अरेस्ट हो गए। और फिर उसके बाद दूसरा, जस्ट ए मिनट, ये थोड़ा सा सीधा नहीं बना है आपका, इसको सीधा बना दिया जाए। ये बिफोर बर्थ पूरा हो गया। फिर यहां तक जो आए हम, इस पॉइंट तक जो आए, ये कब होता है? एट puberty. और लास्ट वाला ये स्टेप कब पूरा होता है? ड्यूरिंग फर्टिलाइजेशन। तो अब ऊजेनेसिस में आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्या बात पता चली बेटा, कि ऊजेनेसिस स्टार्ट तो हो जाता है बर्थ से पहले ही, इवन बिफोर बर्थ, लेकिन कंप्लीट होता है at the time of fertilization. अब फॉलिकल कैसे बने ये भी समझो। वापस यहां आओ, मैं इस ovary का स्ट्रक्चर फिर थोड़ा सा बड़ा बनाता हूं आपके लिए। ये ovary है at the time of birth, ध्यान से सुनना भाई। ये इसका जर्मिनल एपिथेलियम है। अब बर्थ से पहले जर्मिनल एपिथेलियम में ऊगोनिया भी बन गए, प्राइमरी oocyte भी बन गए। अब देखना भाई, ये प्राइमरी oocyte यहां आ गए हैं, ये सारे प्राइमरी oocyte हैं, they all are primary oocyte. कब? बर्थ से पहले। इन प्राइमरी oocytes के चारों तरफ ये वाला जो सेल आपको दिखाई दे रहा है ये यहां आ गया है ovary में, डिवीजन के बाद प्राइमरी oocyte यहां आ गए। अब इन प्राइमरी oocytes के चारों तरफ कुछ सेल इकट्ठा हो जाते हैं ओवेरियन कॉर्टेक्स के। तो मैं ये ओवेरियन कॉर्टेक्स के सेल इनके चारों तरफ डेवलप कर देता हूं। ये लीजिए, ये लीजिए, ये लीजिए। तो अब ये जो कंप्लीट स्ट्रक्चर बना, primary oocyte surrounded by cortical cells of ovary, इस कंप्लीट स्ट्रक्चर को हम क्या कहेंगे भाई? फॉलिकल। फॉलिकल का मतलब क्या होता है? Developmental stage of the egg which is surrounded by follicular cells is known as follicle. तो बर्थ के वक्त अगर हम ovary का सेक्शनल व्यू देखेंगे तो हमें ovary में केवल और केवल क्या दिखाई देंगे? Primary follicles at the time of birth. आ रही है बात समझ में? ये क्या दिख रहा है आपको? ये सारे के सारे क्या हैं?
primary follicles and this is sectional view of ovary at birth. कि बर्थ के वक्त ovary कैसा दिखाई देगा। बर्थ के वक्त ovary ऐसा दिखाई देगा, बर्थ के वक्त वैसा दिखाई नहीं देगा जो अभी मैंने थोड़ी देर पहले डायग्राम बना के समझाया था आपको। नो, वो काम कब स्टार्ट होगा? At the time of puberty, not before that. तो अब आपको क्या याद रखना है, देखो जरा इंपॉर्टेंट बात, ध्यान से सुनो सारे बच्चे, फिर से रिपीट कर रहा हूं कि ऊजेनेसिस का प्रोसेस हमारा स्टार्ट हो गया एम्ब्रियोनल स्टेज में ही। जब फीमेल चाइल्ड डेवलप हो रहा है मदर के यूटरस में, मदर के वोम्ब में, उसी वक्त फीमेल चाइल्ड के ovary में ये जो जर्मिनल एपिथेलियम है इसने डिवीजन स्टार्ट कर दिए थे बर्थ से पहले ही, और मल्टीप्लिकेशन फेज पूरा हो गया, ऊगोनिया बन गए जितने बनने थे, अब और नहीं बनेंगे, सुनना ध्यान से। ऊगोनिया प्राइमरी ऊसाइट में बदल गए ग्रोथ फेज में, ये भी बर्थ से पहले ही पूरा हो गया, ये दोनों स्टेज बर्थ से पहले कंप्लीट हो गए। अब प्राइमरी ऊसाइट जितने ह्यूमन फीमेल बना सकती है वो सारे के सारे बर्थ से पहले बन चुके, क्लियर। लेकिन ये प्राइमरी ऊसाइट एग्जैक्टली ovary के कॉर्टेक्स में आके गिरेंगे और कॉर्टेक्स की सेल इनके चारों तरफ आकर इकट्ठा होती चली जाएंगी। तो अब primary follicle surrounded by cortical cells, ये स्ट्रक्चर क्या कहलाया बेटा? फॉलिकल। तो ऐसे हजारों प्राइमरी फॉलिकल्स ovary में प्रेजेंट होंगे at the time of birth. अच्छा, ये कहानी यही नहीं रुकी, ये प्राइमरी ऊसाइट मैचुरेशन फेज में एंटर कर गया, लेकिन एंटर करके ये मियोसिस फर्स्ट में अरेस्ट हो गया, प्रोफेज में अरेस्ट हो गया। इस पॉइंट पर और प्रोसेस रुक जाता है ऊजेनेसिस का at the time of birth. अब बर्थ से लेकर puberty तक कभी भी आप at the time of birth देख ले या वन ईयर ऑफ एज, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल, आठ साल, दस साल, कभी भी ovary का सेक्शनल व्यू देखेंगे puberty से पहले तो ovary कैसा दिखाई देगा भाई? ऐसा। Ovary के कॉर्टेक्स में थाउजेंड्स ऑफ फॉलिकल्स प्रेजेंट होंगे। उन सारे के सारे फॉलिकल्स में कौन सा स्टेज होगा भाई? याद रहे, प्राइमरी ऊसाइट। यहां तक का डेवलपमेंट हो चुका है। अब at the time of puberty, अब ध्यान से सुनो, इस वक्त ovary में हजारों फॉलिकल्स हैं, हम कंसीडर कर लेते हैं एज थर्टीन इयर्स। अब थर्टीन इयर्स की एज में ovary में हजारों फॉलिकल्स हैं। अब थर्टीन इयर्स की एज में एंटीरियर पिट्यूटरी से गोनेडोट्रोपिन्स रिलीज होना स्टार्ट होते हैं, जिनको हम कहते हैं एफएसएच एंड एलएच। तो एफएसएच के इन्फ्लुएंस में ध्यान रखना, एफएसएच के इन्फ्लुएंस में इनमें से कोई एक फॉलिकल ग्रो करना स्टार्ट करेगा।
और जैसे जैसे ये फॉलिकल ग्रो करेगा वैसे वैसे ये प्राइमरी से सेकेंडरी, सेकेंडरी से टर्शरी, टर्शरी से ग्राफियन फॉलिकल में कन्वर्ट हो जाएगा। तो puberty के टाइम से गोनेडोट्रोपिन के इन्फ्लुएंस में अब ovary का internal स्ट्रक्चर बदलना शुरू हो जाएगा। और फिर सेक्शनल व्यू में, फिर सेक्शनल व्यू में आपको क्या चीजें दिखाई देंगी? ये सारी की सारी चीजें दिखाई देंगी जो अभी मैंने डायग्राम में दिखाई दी। ये puberty ऑनवर्ड्स। अब देखो एक प्राइमरी फॉलिकल था, वो बढ़ने लगा साइज में, ग्राफियन में बदला, ओवुलेशन हुआ, कॉर्पस ल्यूटियम हुआ, कॉर्पस एल्बिकन्स। यानी कि right from the onset of puberty cyclic changes start to take place in ovary as well as in uterus, and these cyclic changes are collectively known as menstrual cycle. Menstrual cycle के इन चेंजेस में ovary में भी साइक्लिक चेंजेस आएंगे और यूटरस में भी साइक्लिक चेंजेस आएंगे। आ रही है कि नहीं बात समझ में? ओवेरियन साइकिल जो है वो मैंने यहां पर ड्रॉ कर दी है। अब एक बार फिर से आपको समझाता हूं, एक बार फिर से देखो, इन सारी चीजों को लिखते हैं, मेंशन करते हैं। अब ध्यान से सुन लेना सारे के सारे बच्चे। Oogenesis is initiated even before birth. एक पॉइंट। दूसरा point, multiplication and growth phases are completed before birth and primary oocytes are formed. Birth से पहले ही आपके प्राइमरी oocyte बन जाएंगे। तीसरी चीज, तीसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है? These primary oocytes enters in maturation phase but arrested in prophase. Prophase phase में इनको अरेस्ट कर लिया जाएगा, आगे का डिवीजन रुक जाएगा। Now, now up to puberty no change occurs in ovary. Up to puberty कोई भी चेंज अब ovary में नहीं होगा, ovary वैसा ही बना रहेगा जैसा बर्थ के टाइम पर है। There will be no change at all, ठीक है, up to the time of puberty. Now the question arises, what is a follicle? Follicle का मतलब क्या हुआ? Developmental stage of egg surrounded by cortical cells is known as ovary. Uh, sorry, is known as ovary कैसे लिख दिया? Follicle. तो फॉलिकल का मतलब भी आपको समझ में आ गया। बोलो, आओ पीछे वापस। Any developmental stage of the egg which is surrounded by, which is surrounded by cortical cells are known as follicles. अब हमने क्या पढ़ा? At the time of birth. अब लास्ट पॉइंट ध्यान से सुनना। At the time of birth ovary में ऐसे हजारों फॉलिकल्स प्रेजेंट होंगे। Just a minute, have a look. मैं फिर से एक बार ड्रॉ करता हूं। ये देखो, at the time of birth ये सारे के सारे फॉलिकल्स थाउजेंड्स के नंबर में ovary में प्रेजेंट होंगे। This is the situation of ovary at the time of birth. न केवल यूं कहेंगे at the time of birth, बल्कि यूं भी कह सकते हैं up to the age of puberty ovary ऐसा ही दिखाई देगा। अब सुनो ध्यान से सारे के सारे बच्चे, at birth thousands of follicles are present in ovary. Birth के वक्त ऐसे थाउजेंड्स ऑफ फॉलिकल्स ovary में प्रेजेंट होंगे। बर्थ के वक्त का इतना इशू है भी नहीं। अब क्या होगा आगे? एट puberty, अब ध्यान से सुनो, at puberty under influence of under influence of FSH and LH, cyclic changes start to take place in ovary and uterus, which are collectively known as menstrual cycle with a duration of 28 days. ये साइक्लिक चेंजेस puberty के वक्त से आना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। अब इसमें ovary में जो चेंजेस आ रहे हैं उनको हम जानने की कोशिश करेंगे, ठीक है। Follicles start to develop under influence of FSH. अब FSH के इन्फ्लुएंस में इनमें से कोई एक फॉलिकल बड़ा होने लगेगा और बड़ा होते होते फाइनली प्राइमरी से सेकेंडरी, सेकेंडरी से टर्शरी, टर्शरी से जाते जाते किसमें बदल जाएगा बेटा? ग्राफियन फॉलिकल में चेंज हो जाएगा, ठीक है। Become mature on thirteenth day, तेरहवें दिन तक जाते जाते ये मैच्योर हो जाएगा और किसमें बदल जाएगा? ग्राफियन फॉलिकल में। और फिर उसके बाद फोर्टीन्थ डे पर ये एग को बाहर रिलीज कर देगा। On fourteenth day ovulation takes place under influence of Luteinizing hormone. तो अब आपको ये सारी की सारी चीजें समझ में आ जानी चाहिए। वापस आओ जरा पीछे की तरफ, हैव अ लुक। अब यहां आओ। Now this is the sectional view of ovary at the time of puberty. ये पूरा 28 दिन का साइकिल आपको दिखाई दे रहा है, 28 डेज का साइकिल आपको यहां पर दिखाई दे रहा है। और इस 28 डेज के साइकिल में आप क्या देख पा रहे हैं, प्राइमरी फॉलिकल धीरे धीरे किसमें बदला, सेकेंडरी, सेकेंडरी से टर्शरी, टर्शरी से ग्राफियन। ये सारा कन्वर्जन जो है, ये ग्राफियन फॉलिकल जो है थर्टींथ डे तक, तेरहवें दिन तक ग्राफियन फॉलिकल बन जाएगा। मैं लिखे देता हूं इसको, on thirteenth day Graafian follicle बनके तैयार हो जाएगा तेरहवें दिन तक। ऑन फोर्टीन्थ डे, चौदहवें दिन ओवुलेशन का प्रोसेस होगा और यहां हार्मोन कौन सा काम करेगा, एलएच, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। और यहां से यहां तक जो हम आए, इस समय हार्मोन कौन सा काम कर रहा है, FSH, that is follicle stimulating hormone. तो ये सारा इवेंट तो एफएसएच के इन्फ्लुएंस में हुआ, प्राइमरी फॉलिकल से सेकेंडरी से टर्शरी से ग्राफियन, और फिर एलएच हार्मोन के इन्फ्लुएंस में ओवुलेशन हुआ, सेकेंडरी oocyte बाहर रिलीज हो गया। देन कॉर्पस ल्यूटियम बना, जो क्या बनाता है, कौन सा हार्मोन रिलीज करता है, प्रोजेस्टेरॉन। और फिर ये एक व्हाइटिश, ये कॉर्पस ल्यूटियम कैसा होता है, येलोइश, और ये कॉर्पस एल्बिकेंस कैसा होता है आपका, whitish body. So that is the overall structure and functioning of ovary. अब बच्चों जरा जल्दी से जल्दी से जल्दी से सारे के सारे बच्चे मुझे बताएंगे कि ये पूरा का पूरा कंसेप्ट ovary का आप लोगों को समझ में आया या नहीं। रिस्पॉन्ड करो बेटा, जल्दी से रिप्लाई करो, शाबाश। विजय, बाकी सारे बच्चे भी बोलो। मान सिंह, मोनिस, कल क्या है बेटा, कल भी पढ़ाएंगे, क्यों नहीं पढ़ाएंगे। देवांश, लकी, मान सिंह, पारस, देखो सब बच्चों को ये अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए। मेरी बात सुनो ध्यान से, ये कंसेप्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है। आपको केवल ovary का स्ट्रक्चर नहीं पढ़ना होता, आपको ये भी पता होना चाहिए कि this is the sectional view of ovary at the time of puberty और after the onset of puberty, not before that.
प्रीति, अगर सुनो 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 सुनो, मेंस्ट्रुअल साइकिल हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, अभी तो मैं केवल आपको ovary बता रहा हूं। साइकिल में जो चेंजेस होंगे, जैसे 25 डेज का साइकिल रह गया या 31 डेज का साइकिल रह गया, तो अब 25 डेज का साइकिल है तो ओवुलेशन ग्यारहवें दिन ही हो जाएगा, तो मतलब ग्राफियन फॉलिकल दसवें दिन तक या ग्यारहवें दिन तक बन के तैयार हो जाएगा। तो वो वो सारे के सारे वेरिएशंस तो आएंगे, उसमें कोई परेशानी नहीं है, those variations will be there. But let us have a quick recap, let us have a quick recap. सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, देखो जरा। सबसे पहले हमने overall arrangement of female reproductive system पढ़ा। मैं एक बार वापस से सारी चीजें समझा रहा हूं। Female reproductive system में प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है ovary, आमंड शेप होते हैं, व्हाइटिश होते हैं, बाहर की तरफ विसरल पेरिटोनियम से कवर्ड होते हैं। ओवेरियन लिगामेंट इनको यूटरस से कनेक्ट रखता है, और ये जो ब्रॉड लिगामेंट है ये बेसिकली पेरिटोनियम का ही हिस्सा है। ये मीजोवेरियम से जाकर के कनेक्ट होता है। मीजोवेरियम भी डबल फोल्ड है पेरिटोनियम का। ये सारे के सारे स्ट्रक्चर्स ovary को अपनी पर्टिकुलर स्पेसिफिक पोजीशन में मेंटेन्ड रखते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद आगे चलें, ओविडक्ट। ये ओविडक्ट दिखाई दे रहा है, इसी को फेलोपियन ट्यूब भी कहते हैं। कल वाले लेक्चर में शायद मैंने डिस्कस किया था कि जो एम्ब्रियोनल मुलेरियन डक्ट है वही मुलेरियन डक्ट मॉडिफाई होकर ओविडक्ट में कन्वर्ट हो जाता है या बदल जाता है, ठीक है। तो ये आपका ओविडक्ट है, इसके चार हिस्से दिख रहे हैं आपको, infundibulum, ampulla, isthmus and uterine part. ये चार हिस्से हो गए, ठीक है ना। इसके बाद यूटरस आया। यूटरस आपका मस्कुलर पियर शेप्ड स्ट्रक्चर है, which is broad anteriorly and gradually become narrow posteriorly. इसका ऊपर उभरा हुआ हिस्सा कहलाता है फंडस, प्रिंसिपल पार्ट कहलाता है बॉडी, और नीचे वाला नैरो सेगमेंट कहलाता है सर्विक्स। सर्विक्स में बॉडी की तरफ वाला अपर्चर कहलाता है ऑस इंटरना और वेजाइना की तरफ वाला अपर्चर कहलाता है ऑस एक्सटर्ना। ये सर्विक्स है। और एक चीज और जान लो कि ये जो कैविटी यहां पर डेवलप हुई है इसका नाम है सर्वाइकल कैनाल। सर्वाइकल कैनाल, ये टर्म, ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है, ठीक है ना। लास्ट स्ट्रक्चर है एक इलास्टिक ट्यूब के जैसा स्ट्रक्चर वेजाइना, जिसमें अंदर की तरफ stratified squamous non keratinized epithelium की कवरिंग होती है, और ये बाहर की तरफ ओपन होता है वेजाइनल ऑरिफिस के थ्रू। और ये जो वेजाइनल ऑरिफिस है इसके ठीक पीछे एक सेंट्रली परफोरेटेड मेम्ब्रेन है, और इस मेम्ब्रेन का नाम क्या है? हाइमन, ठीक है। इसका सिग्निफिकेंस भी आगे पढ़ेंगे। इसके बाद हमने ovary का स्ट्रक्चर डिस्कस किया। विजय सिंह देखो एक बार फिर से डायग्राम को देखो बेटा, अभी समझ में आ जाएगा, जस्ट अ मिनट। देखो Ovary में विसरल पेरिटोनियम होगा यहां बाहर, मैंने ड्रॉ नहीं कर रखा है इस डायग्राम में। सबसे बाहर की तरफ अगर एक लेयर में और बना दूं तो that layer will be visceral peritoneum. सुनो बात को, इसके नीचे आपको क्या दिख रहा है? जर्मिनल एपिथेलियम। और जर्मिनल एपिथेलियम के नीचे क्या दिख रहा है? ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया। ये देखो, तो ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया का लोकेशन भी इसमें बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। इसलिए इंपॉर्टेंट है ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया का लोकेशन क्योंकि टेस्टिस में ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया एक्सटर्नल या आउटर कवरिंग बनाता है, जबकि यहां ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया जर्मिनल एपिथेलियम से भी अंदर की तरफ है। ये ओवेरियन लिगामेंट दिख रहा है। अगली चीज जो आपको पता होनी चाहिए that the internal portion of the ovary is divided और differentiated in two portions, peripheral cortex जिसकी डेंसिटी थोड़ी ज्यादा है और सेंट्रल मेडुला जिसकी डेंसिटी थोड़ी कम है। इसमें ब्लड वेसल्स, लिम्फेटिक्स, नर्व्स वगैरह ये सारी चीजें आती हैं। अब ये जो कॉर्टेक्स वाला हिस्सा है, ओवेरियन कॉर्टेक्स वाला जो हिस्सा है, इस ओवेरियन कॉर्टेक्स के हिस्से में हमें मिलते हैं फॉलिकल्स, डेवलपिंग फॉलिकल्स, ऐसे फॉलिकल्स जो डेवलप हो रहे हैं। लेकिन कब होंगे वो develop? Right from the onset of puberty, not before that. मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, puberty के टाइम, बर्थ के टाइम तो केवल ये मिलेंगे प्राइमरी फॉलिकल, और कितने मिलेंगे? हजारों, थाउजेंड्स के नंबर में। बर्थ के बाद ह्यूमन फीमेल में जर्मिनल एपिथेलियम में डिवीजन्स नहीं होते, ऊगोनिया नहीं बनते, प्राइमरी oocyte नहीं बनते, जितने बनने हैं सारे बर्थ से पहले बन चुके। और ये प्राइमरी oocyte जो है इनको ovary के कॉर्टेक्स के सेल चारों तरफ से कवर कर लेते हैं, घेर लेते हैं, और इस कवर्ड स्ट्रक्चर को, अब इस कलेक्टिव स्ट्रक्चर को हम कहते हैं follicle. Now at the time of puberty FSH और एलएच एंटीरियर पिट्यूटरी से रिलीज होना स्टार्ट हुए और इनकी वजह से दो जगह साइक्लिक चेंजेस आना स्टार्ट हो गए, एक तो ovary में और एक यूटरस में। और इन साइक्लिक चेंजेस का ड्यूरेशन क्या होता है? What is the duration of these cyclic changes? 28 days, 28 दिन का ड्यूरेशन होता है, जिनको हम कहते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल। तो यहां जो चेंजेस आपको दिख रहे हैं ये सारे के सारे चेंजेस ओवेरियन साइकिल के चेंजेस हैं। तो ये प्राइमरी फॉलिकल एफएसएच के इन्फ्लुएंस में सेकेंडरी में बदला, सेकेंडरी से टर्शरी में बदला, टर्शरी से ग्राफियन में बदला, ये सारे चेंजेस आ गए तेरहवें दिन तक। यानी कि तेरहवें दिन तक हमारा फॉलिकल मैच्योर हो गया। कोई एक फॉलिकल, हजारों थे, उनमें से कोई एक फॉलिकल मैच्योर होकर ग्राफियन में बदल गया, और इस ग्राफियन के अंदर जो पहले प्राइमरी oocyte था वो सेकेंडरी oocyte में बदल गया। चौदहवें दिन एलएच हार्मोन का सर्ज आएगा अचानक से और ये फ्यूज हो जाएगा ovary की वॉल से और एग बाहर रिलीज हो जाएगा। एग नहीं कहेंगे, precisely we should use the term secondary oocyte. Secondary oocyte बाहर रिलीज हो गया। This entire mechanism or phenomenon is known as ovulation, which occurs under influence of luteinizing hormone.
फिर उसके बाद हम आए कॉर्पस ल्यूटियम पर। ओवुलेशन के बाद ग्राफियन फॉलिकल एक येलोइश एंडोक्राइन स्ट्रक्चर में चेंज हो गया जिसका नाम है corpus luteum, which synthesize and secrete progesterone, and ultimately it converts into a whitish inactive structure known as corpus albicans, जो धीरे-धीरे रिग्रेस हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। And that is how this 28 day cycle is completed. 28 दिन का साइकिल कंप्लीट हुआ, फिर से एफएसएच रिलीज होगा, फिर कोई एक फॉलिकल बड़ा होना स्टार्ट हो जाएगा, फिर एक एग रिलीज होगा, अगेन द सेम सीक्वेंस। तो रफली हम ये कह सकते हैं in the duration of 1 month, सुनो ध्यान से, in the duration of 1 month, in the duration of 1 month one egg is released. एक महीने में रफली हम ये मान के चलते हैं एक एग रिलीज होगा, ठीक। एक चीज। दूसरी चीज, बर्थ के टाइम पर अगर आप देखेंगे, ये तो कहानी puberty के टाइम पर हुई, बर्थ के टाइम पर आपके ovary की पोजीशन है ये। At the time of birth ovary में केवल प्राइमरी फॉलिकल्स हैं, थाउजेंड्स के नंबर में। आ रही है बात समझ में? और ऊजेनेसिस से इसको जब आप कोरिलेट करेंगे तो आपको चीजें और समझ में आएंगी कि ये बर्थ के टाइम पर हमारा जर्मिनल एपिथेलियम था, इसमें माइटोसिस हुआ तो ऊगोनिया बन गए, ऊगोनिया में ग्रोथ हुई तो प्राइमरी ऊसाइट बन गया। अब ये दोनों फेजेस ह्यूमन फीमेल में बर्थ से पहले ही पूरी हो चुकी हैं। Both these stages are completed during embryonal development. और ये प्राइमरी ऊसाइट मियोसिस फर्स्ट में एंटर भी कर गया है बर्थ से पहले ही। बर्थ के वक्त ये प्रोफेज में अरेस्ट हो जाता है, इस पॉइंट पर ये पूरा प्रोसेस रुक गया at the time of birth. तो at the time of birth human female के ovary में प्राइमरी ऊसाइट होंगे, या अंदर कौन से ऊसाइट है भाई, ये पता होना चाहिए आपको। These are primary oocytes surrounded by cortical cells and that is why they are known as primary follicles. आ रही है कि नहीं बात समझ में? ये प्राइमरी ऊसाइट्स हैं at the time of birth. अब क्या हुआ, बर्थ से लेकर puberty तक 13 साल तक ovary में कोई चेंज नहीं होगा। अगर आप 5 साल की एज में, 7 साल की एज में, 10 साल की एज में ovary का सेक्शन देखेंगे तो ये ऐसा ही दिखाई देगा, सेक्शनल व्यू। अब 13 साल की एज में puberty के टाइम पर क्या हुआ, पिट्यूटरी से एफएसएच एलएच रिलीज हुआ, तो इनमें से कोई एक फॉलिकल बड़ा होने लग गया, और फॉलिकल के बड़ा होने के बाद की स्टोरी जो है वो ये है जो हमने अभी डिस्कस की। ये देखो, ये puberty के बाद की कहानी है। कोई एक फॉलिकल बड़ा हुआ, फिर रिग्रेस हुआ, फिर दूसरा फॉलिकल बड़ा हुआ, फिर रिग्रेस हुआ, फिर तीसरा फॉलिकल बड़ा हुआ, फिर रिग्रेस हुआ, and the sequence goes on continuously right from puberty up to menopause. Up to menopause ये प्रोसेस कंटिन्यूअसली चलता रहेगा। अब एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट देखो, आगे चलते हैं।
देखो जरा ध्यान से समझो इसको। हम्म, अभी मैंने क्या बताया आपको, अभी हमने क्या डिस्कस किया कि ये ovary है और ovary के कॉर्टेक्स में at the time of birth हजारों फॉलिकल्स प्रेजेंट होते हैं। ये सारे के सारे फॉलिकल्स हैं, मान के चलो आप तो, these all are follicles, ये सारे फॉलिकल्स हैं, आप तो ये मान के चलो। Primary follicles thousands at the time of birth. Birth के वक्त पर ये थाउजेंड्स के नंबर में होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं बच्चों, ध्यान से सुनना। अब मान लो एज ऑफ puberty एज्यूम कर लेते हैं हम 13 years, age of menopause somewhere around 45 to 50, 45 से 50 साल के बीच में मेनोपॉज हो जाता है, ठीक है। तो ह्यूमन फीमेल का रिप्रोडक्टिव लाइफ स्पैन कितना है भाई? What is the entire reproductive life span? Reproductive life span of human female कितना हुआ? आप 50 में से 13 माइनस कर दें तो कितना बचा? 37, 35, 36 इयर्स के आसपास मान लो। चलो और हायर रेंज पर चले जाएं तो आप इसको कंसीडर कर लो अप्रोक्सीमेटली 40 इयर्स, 40 साल का रिप्रोडक्टिव लाइफ स्पैन मान लो। अगर इसको थोड़ा और हायर रेंज पर ले जाएं, मान लो 13 साल में puberty स्टार्ट हुआ और 53 इयर्स की एज में मेनोपॉज हुआ, तो 53 माइनस 13, 40 इयर्स आ गया। मैक्सिमम रेंज ले ली है मैंने, है ना, हाईएस्ट रेंज ले ली है। अब आपको यह भी पता है कि एक महीने में एक एग रिलीज होता है, तो 40 इयर्स इंटू 12 यानी टोटल मंथ कितने हो गए? 480 मंथ।
हम ये जानते हैं कि हर महीने में एक एग रिलीज होगा, होगा कि नहीं? यानी यहाँ जो हजारों फॉलिकल्स थे हमारे, उन हजारों फॉलिकल्स में से फाइनली कितने काम आएँगे? 480, राउंड फिगर में कर लो 500। और ओवेरीज हैं दो, ये भी याद रखो, ओवेरीज हैं दो, तो 250 एक तरफ से रिलीज होंगे, 250 एक तरफ से। होता क्या है, अगर राइट साइड की ovary से एग रिलीज हो गया है एक महीने में, तो अगले महीने में लेफ्ट साइड की ovary से रिलीज होगा, फिर राइट साइड की ovary से, फिर लेफ्ट साइड की ovary से। तो एक ovary से एक साल में कितने एग रिलीज होंगे? 6। राइट ovary से भी 6 रिलीज होंगे, लेफ्ट ovary से भी 6 रिलीज होंगे। ऐसे करके एक साल में 12 एग रिलीज होंगे। तो टोटल एग ह्यूमन फीमेल कितने रिलीज कर सकता है भाई? 480 मंथ्स है। तो हम ये कह सकते हैं कि 480 और we can say 500 eggs are released in entire life span. इससे ज्यादा एग तो रिलीज ही नहीं होंगे। जबकि हमारे पास फॉलिकल्स कितने थे भाई? जबकि हमारे पास फॉलिकल्स कितने थे? हजारों, थाउजेंड्स के नंबर में थे फॉलिकल्स। उन हजारों में से काम कितने आए? 500। मान लो 50,000 फॉलिकल थे, 50,000 फॉलिकल्स थे अज्यूम करो। उन 50,000 फॉलिकल्स में से अल्टीमेटली काम कितने आए? 500, नॉट मोर देन दिस। यानी बाकी जो फॉलिकल्स बच गए वो धीरे-धीरे रिड्यूस होते रहेंगे, साइज में रिग्रेस होते रहेंगे, खत्म होते रहेंगे ग्रेजुअली। और इन फॉलिकल्स के खत्म होने के प्रोसेस को ही हम क्या कहेंगे बच्चों? फॉलिक्यूलर एट्रेशिया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फॉलिक्यूलर एट्रेशिया का मतलब क्या हुआ? जो बच गए फॉलिकल्स, जिनकी जरूरत नहीं है बॉडी को, वो फॉलिकल्स अल्टीमेटली खत्म हो जाएँगे, डीजनरेट हो जाएँगे। And this entire mechanism is known as follicular atresia. Clarity है सारे के सारे बच्चों को? एक और आखिरी चीज और समझ लो, एक और आखिरी चीज और समझ लो, वो ये कि भाई ये बन तो सारे के सारे बर्थ के वक्त ही गए थे, है कि नहीं? एक चीज और समझ लो, ये भी, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, इससे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। मान लो कि ये हमारा ovary है at the time of birth, और ये इस ovary में फॉलिकल्स हैं। मैं ऐसे ही ड्रॉ कर देता हूं, इसके अंदर प्राइमरी oocyte वगैरह नहीं बना रहा हूं।
अब ध्यान से सुनो, ये सारे कब बन चुके हैं? बर्थ। अब अगर मैं इनको डेजिग्नेट करूं, जैसे मान लो कि this is A, this is B, this is C, this is D, this is E, this is F, अलग-अलग फॉलिकल्स को अलग-अलग नाम दे देते हैं। अब क्या हुआ, ध्यान से सुनना भाई। At the time of puberty what happened, menstrual cycle begins at puberty. तो puberty पर साइकिल चालू हुआ, स्टार्ट हुआ साइकिल। तो स्टार्ट हुआ तो पहले ये ए वाला फॉलिकल बड़ा हो गया और ये किसमें बदल गया? ग्राफियन फॉलिकल में, और इसने क्या रिलीज कर दिया? एग। अब अगर मैं आपसे पूछूं इस एग की एज कितनी है, what is the age of this egg, reply करो जरा, रिस्पॉन्ड करो, ध्यान से सुनो। सारे फॉलिकल्स ये सब क्या है, what are these? These are primary follicles. ये सारे बर्थ के वक्त बन चुके हजारों के नंबर में। बर्थ से लेकर puberty तक कोई चेंज नहीं आया। अब puberty पर मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट हुआ। जब मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट हुआ तो इनमें से कोई एक फॉलिकल ही तो ग्रो करेगा। मान लो ए, इस फॉलिकल ने ग्रो किया साइज में और ये ग्राफियन फॉलिकल में बदला और उससे फाइनली एग रिलीज हुआ। So what is the age of this egg? 13 years. 13 साल की एज हुई ना इस एग, एग की, बोलो। अब मेंस्ट्रुअल साइकिल कब तक चलेगा? 45 साल तक, 50 साल तक। तो जब एज 50 साल है, मान लो when the age is 50 years, तो ये वाला फॉलिकल मैच्योर हुआ ग्राफियन फॉलिकल में और इससे भी एग रिलीज हुआ। इस एग की एज क्या हो गई भाई? 50 साल। क्योंकि बने तो ये साथ में ही थे ना, समझने की कोशिश करो बात को, बने तो ये सारे के सारे साथ में ही थे। All eggs, all follicles were formed simultaneously. तो ए वाला तो मैच्योर होके रिलीज हो गया 13वें साल में ही, तो इस एग की एज तो 13 साल है। और एफ वाला मैच्योर हुआ 50वें साल की साइकिल में, तो इसका एज क्या है? 50 साल। इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे जैसे एज बढ़ती चली जाएगी फीमेल की, वैसे वैसे क्या होगा? Oocytes grow older. As the age progresses, oocytes grows older, oocyte पुराने होते चले जाते हैं। और इसी वजह से ये कहा जाता है कि अगर ज्यादा एज में कंसेप्शन हो, मान लो कि फीमेल का एज 45 से ऊपर है और 45 से ऊपर की एज में अगर फर्टिलाइजेशन और कंसेप्शन होता है तो उस वक्त जो एग काम में आ रहा होगा उसकी एज भी ज़्यादा होगी। एज ज़्यादा होगी तो उसमें कुछ क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज आना स्टार्ट हो जाएंगी। भाई बने तो सारे बर्थ के टाइम पर ही थे, अब एक तो रिलीज हो गया तेरहवें साल में, जो तेरहवें साल में रिलीज हुआ है, पंद्रहवें साल में रिलीज हुआ है, अठारहवें साल में रिलीज हुआ है, बीस साल में रिलीज हुआ है, वो तो रिलेटिवली यंग एग है, फ्रेश एग है, इंटैक्ट है पूरा का पूरा। और जो पैंतालीसवें पचासवें साल में रिलीज हुआ है एग, वो पुराना एग है। तो जितना पुराना होता चला जाएगा एग, उसका न्यूक्लियर सब्सटेंस या उसका जो internal मटेरियल है वो धीरे धीरे डिजेनरेट होने लगता है। और इस वजह से एडवांस्ड एज में प्रेगनेंसी होने पर क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज के चांसेस बढ़ने लग जाते हैं। तो इस वजह से यह सजेस्ट किया जाता है कि कंसेप्शन के लिए एक स्पेसिफिक एज होना चाहिए। बहुत ज़्यादा एज में अगर फीमेल कंसीव करती हैं तो जो offspring डेवलप होगा उसमें क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज के चांसेस बढ़ते चले जाएंगे। बात समझ में आई कि नहीं प्यारे बच्चों? बोलो। अब ये पूरी स्टोरी क्लियर हुई कि नहीं आप लोगों को? मुझे तो ये बता दो बस जल्दी से, कहीं कोई कंफ्यूजन तो नहीं है इसमें? एग्स आर रिलीज्ड ऑल्टरनेटिवली, दो ओवरीज हैं, अगर जनवरी में लेफ्ट ovary से रिलीज हुआ है तो फरवरी में राइट ovary से रिलीज होगा, फिर मार्च में लेफ्ट से रिलीज होगा, फिर अप्रैल में राइट से रिलीज होगा। That is how alternatively egg release होंगे, ऑल्टरनेटिवली एग रिलीज होंगे। एक चीज। दूसरा, यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि भैया अगर एक ovary हटा दी, किसी के एक ovary में इंफेक्शन है, कोई डिजीज हो गई है और ओवेरिएक्टोमी परफॉर्म कर दी गई है, ovary को सर्जिकली रिमूव कर दिया गया है, तो अब क्या होगा? अब जो एक ovary बच गई है उसी से रिलीज होंगे हर महीने, ऐसा नहीं है कि उससे ऑल्टरनेटिवली रिलीज होंगे। फिर वो एक जो ovary बच गया है बॉडी में उसी से कॉन्टिन्यूअसली हर महीने एग रिलीज होता रहेगा। अगर दो ओवेरीज हैं तो अल्टरनेटिवली रिलीज होंगे, अगर एक ही ovary बचा है तो फिर उसी ovary से एग रिलीज होते चले जाएंगे कॉन्टिन्यूअसली। ठीक है। अब देखो बेटा ऐसा है, Female Reproductive System का What is the role of hormones in releasing eggs? खुशी थानवी ये सवाल पूछ रही है। बेटा एग रिलीज होने के लिए क्या चाहिए? Luteinizing hormone. जब तक आपके पास ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन नहीं है, एग रिलीज ही नहीं होगा। So this is the significance, this is the biggest contribution. बिना हार्मोन के तो एग का, अ, रिलीज होना पॉसिबल ही नहीं है, ओवुलेशन हो ही नहीं सकता, अ, in the absence of specific hormones, specified hormones. ठीक है ना? हाँ, एग एक ही रिलीज होगा। ट्विंस के केस में एक से ज्यादा एग रिलीज हो जाते हैं, ठीक है, अगर वो डाइजाइगोटिक ट्विन है तो। ट्विन भी दो तरह के होते हैं बेटा, एक मोनोजाइगोटिक एक डाइजाइगोटिक। मोनोजाइगोटिक ट्विन तो एक ही एग से बनते हैं, डाइजाइगोटिक ट्विंस जब बनेंगे तो साइमल्टेनियसली दो एग रिलीज हो जाते हैं, ठीक है। तो this is a rare condition. और बोलो, और बोलो, और क्या-क्या सवाल हैं आपके? और ये इतने सारे बच्चे देख रहे हैं, आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आई होंगी, इतने एफर्ट्स किए जा रहे हैं आपको समझाने के लिए, तो इसको कम से कम लाइक कर दो और शेयर कर दो जल्दी से। लाइक और शेयर आप कर देंगे तो इससे हमें यह जानकारी मिल जाएगी कि इतने सारे बच्चे बैठे हैं, उनको समझ में आया कि नहीं आया। क्योंकि ये जानकारी या ये एप्रहेंशन मुझे कैसे होगा कि कोई बच्चा पढ़ रहा है उसको कंटेंट समझ में आया कि नहीं। You just have to press the like button, that's all. तो उस काउंट से मुझे समझ में आएगा कि इतने बच्चे क्लास में थे, इतने बच्चों को समझ में आ गया। तो ये काम जल्दी से कर दिया करो। एपीसी क्या होता है भाई? एपीसी एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल होता है, जिसको हम, जिसको हम इम्यूनोलॉजी के सेक्शन में पढ़ेंगे। ओवम टर्म कब यूज करेंगे? ओवम टर्म यूज करेंगे जस्ट बिफोर फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन के वक्त जब स्पर्म पेनिट्रेट करना स्टार्ट करता है एग को, उस वक्त सेकंड मैचुरेशन डिवीजन कंप्लीट होता है, एक पोलर बॉडी और रिलीज होती है, and at that particular point of time secondary oocyte converts temporarily into ovum और एग, ऊटिड। तो वो बड़ा बहुत ट्रांजिशनल फेज होता है, क्योंकि उसके बनने के साथ ही तुरंत जाइगोट भी बन जाता है। Zygote is also formed simultaneously कुछ ही देर में। तो उस वक्त टर्म यूज होगा ये एग, अदरवाइज नहीं होगा। और बोलो, और क्या-क्या सवाल हैं आप लोगों के? जिस भी बच्चे के जो सवाल हैं वो जल्दी जल्दी बोलो। चलो, तो अब मेरे ख्याल से ये सारी की सारी चीज़ें तो हो गई हैं क्लियर। अभी कुछ और चीज़ें बच गई हैं इसमें, जो चीज़ें बच गई हैं उनको भी हम डिस्कस करेंगे, लेकिन अब हम डिस्कस करेंगे इनको हमारे कल वाले लेक्चर में। रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स बच गई हैं अभी हमारे पास में, अभी ग्राफियन फॉलिकल का स्ट्रक्चर भी बच गया है, जिसमें कि जोना पेलुसिडा, कोरोना रेडिएटा कैसे बनते हैं, प्राइमरी एग मेम्ब्रेन क्या होता है, सेकेंडरी एग मेम्ब्रेन क्या होता है, एंड सो ऑन। बहुत सारी चीज़ें अभी इसके अंदर बच गई हैं, तो अब बाकी बची हुई चीज़ें हम लोग कल डिस्कस करेंगे। That is all for today.
आ, आप सभी का दिन मंगलमय हो, शुभ हो, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, पढ़िए खूब और NEET को क्रैक कीजिए। कोई डाउट हो किसी भी तरीके का तो कमेंट सेक्शन में लिखिए और ये बातें याद रखिए। Hit the bell icon, like, share and subscribe this channel. अगर सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो इस काम को जल्दी से कर लीजिए। और अगर प्लस पर कोई कोर्स आपको ज्वाइन करना हो, use the code BDEV. Okay, so tata, bye bye. कल मिलते हैं, कल मुलाकात करते हैं और इसके आगे की चीज़ें अब हम कल डिस्कस।